आप सभी लोगों का स्वागत है आज की इस सभा में। जो लोग ऑनलाइन में हैं आपका भी स्वागत है। आज मैं एक विषय पर चर्चा करना चाहूँगा और आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा। परमेश्वर की सुरक्षा हमें कैसे मिल सकती है, या परमेश्वर की सुरक्षा को पाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, या फिर परमेश्वर की जो सुरक्षा है उसके पीछे क्या राज है, क्या, क्या रहस्य है, ऐसा क्या करने से हमें हमेशा, आज की भाषा में 24/7 हम उसकी सुरक्षा को महसूस कर सकते हैं। हमें ऐसा क्या करना होगा। हम चलते हैं भजन संहिता, उसका 125वां भजन संहिता में 125वां भजन में हम आज पहली बार सबसे पहले उसमें देखते हैं साम 125। इसमें जो कुछ भी लिखा है, इसमें इसका पहला पद को ही हम देखेंगे और इसमें जो कुछ भी लिखा है उस पर हम विचार करने की कोशिश करते हैं। 125, 125। जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वे सिय्योन पर्वत के समान है, जो टलता नहीं वरन सदा बना रहता है। दूसरा पद, जिस प्रकार यरूशलेम के चारों ओर पहाड़ हैं, उसी प्रकार यहोवा अपनी प्रजा के चारों ओर अब से लेकर सर्वदा तक बना रहेगा। मैं एक बात पूरी चर्च को बताना चाहूँगा कि वेनसडे को, बुधवार के दिन हम 8 बजे मिलते, 8 बजे है ना हमारा, 8 से 9 तक हम मिलते हैं, बाइबल का अध्ययन करते हैं। उसमें आने की कोशिश कीजिए। वो मीटिंग ऑनलाइन है तो आपको किसी जगह पे आने की ज़रूरत नहीं। बुधवार की मीटिंग में हमने एक बात पर ध्यान दिया पिछली बार कि परमेश्वर का जन पौलुस कहता है कलीसिया से, काफ़ी सालों तक चर्च में रह के सिखाने के बाद, और जिस चर्च से वो बात कर रहा था उस चर्च के लिए उसने 3 साल लगातार मेहनत की शिक्षा देने में, परमेश्वर के राज्य या परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार को लेके। आपको मालूम है ना कि दो सुसमाचार है, एक उद्धार का सुसमाचार और फिर उद्धार पाने के बाद राज्य का सुसमाचार। और पौलुस ने दो बातें कही, एक कलीसिया के अगुवों से कहा, यानी वो सारी बातें कलीसिया के लिए थी, कि जो कुछ तुम्हारे फायदे की थी, जो बातें, जो जो बातें तुम्हारे फायदे की थी, मैंने तुम्हें सिखाने से ना झिझका। और दूसरा, परमेश्वर के पूरा अभिप्राय या परमेश्वर के सारे अभिप्राय पूरी रीति से, यानी परमेश्वर की सारी योजनाएँ, परमेश्वर के सारे मकसद मैंने तुम्हें पूरी रीति से बता दिया। अब मैं जिम्मेदार नहीं हूं। अब यदि कोई नाश हो जाता है तो मैं जिम्मेदार नहीं हूं। तो ध्यान रखिए, परमेश्वर के सारे अभिप्राय हर एक विश्वासी को मालूम होना चाहिए। जो कुछ आपके फायदे के हैं उन सारी बातों के विषय में आपको जानकारी होनी चाहिए, तभी आप चल सकेंगे। तो बुधवार को आने की कोशिश कीजिए आपके अपने फायदे के लिए, ताकि मैं ये कह सकूं कि मैं अब जिम्मेदार नहीं हूं। 125 में क्या लिखा है? जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वो सिय्योन पर्वत के समान स्थिर रहेंगे वो किसी भी वजह से गिरेंगे नहीं, टलेंगे नहीं। जो यहोवा पर, देखिए ध्यान रखना, ये नहीं लिखा है कि जो चर्च जाते हैं, ये नहीं लिखा है कि जिनके पास बाइबल्स हैं, ये नहीं लिखा है कि जो हर मीटिंग में जाते हैं। इन सब कार्यों से आपको फायदा हो सकता है, फायदा मिलेगा। और यहोवा पर, यीशु मसीह पर भरोसा रखने में आपको इन सब बातों से सहायता मिलेगी। लेकिन यीशु या परमेश्वर यहाँ पे क्या कहता है कि जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वो उस सिय्योन पर्वत का, हमारे यहाँ पे कौन सा पर्वत है? ये उस जमाने के लोगों को उनकी समझ के अनुसार उनके लिए लिखा था, क्योंकि यरूशलेम के, यरूशलेम शहर जो है सिय्योन पर्वत के ऊपर है और वहाँ के निवासियों को अच्छी तरह मालूम था कि ये जो यरूशलेम शहर है जहाँ पर हम रहते हैं, इस पर इतनी आसानी से आक्रमण नहीं हो सकता। एक तो वो सिय्योन पर्वत के ऊपर है और दूसरा सिय्योन पर्वत के चारों तरफ और भी, और भी बड़े-बड़े पर्वत है, बल्कि जो जैतून का पहाड़ जो है वो सिय्योन पर्वत से भी ज्यादा ऊंचा है और जैतून पर्वत के समान और बहुत सारे पर्वत उसके आसपास थे और वहां के लोगों को ये बात जल्दी समझ आती थी। और आज क्योंकि हमारे पास ज्योग्राफी है और आप आज गूगल यहाँ बैठ के आप देख सकते हैं उन पर्वतों को, तो जिस तरह सिय्योन में रहने वाले सुरक्षित महसूस करते थे अपने विषय में, उसी तरह यहोवा पर भरोसा रखने वाले सुरक्षित है। या जिस तरह सिय्योन पर्वत नहीं हिलता, जिस तरह हिमालय पर्वत नहीं हिलता, वैसे हम भी हिलेंगे नहीं यदि हमारा भरोसा परमेश्वर पर है। ये तो समझ आता है, ठीक है। और ये जो बात मैंने आपको बताया ना कि सिय्योन के चारों तरफ पर्वत है, इसमें लिखा है, यरूशलेम के लिए लिखा है ना दूसरे पद में कि जिस प्रकार यरूशलेम की चारों ओर पहाड़ है, उसी तरह यहोवा अपने लोगों के चारों ओर बना रहता है, ऐसा लिखा है। ओके, अब से लेके हमेशा तक, लेकिन वो बना रहता है। आज 2021 से, अ, सितंबर 25 तारीख को, सितंबर 25 को यहोवा हमारे चारों ओर है। इसका मतलब हम सुरक्षित है। ओके, हाँ या ना, आप कुछ तो बताइए। अगर यहोवा, इसलिए परमेश्वर आपको एक तस्वीर दिखा रहा है, जिस तरह एक शहर के चारों ओर पहाड़ी पहाड़ है, और उस जमाने के हिसाब से सोचिए, आज के 21वीं सदी के हिसाब से नहीं, उस जमाने के हिसाब से एक शहर, एक शहर जिसके चारों तरफ पहाड़ है, उस शहर पर आक्रमण करना बहुत मुश्किल है, उस शहर तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। उसी तरह और फिर जब यहोवा आपके चारों ओर है, जैसे हमने एक गीत में गाया ना, तुम्हारे, तुम्हारे शत्रु का निशाना तुम पर सफल नहीं होगा, अपनी आंखों की पुतली समान वो तुम्हारी रक्षा करेगा। तो यहाँ पर परमेश्वर अपनी सुरक्षा का एक खूबसूरत तस्वीर आपको दे रहा है। जिस तरह एक शहर जो पहाड़ पर है और जिसके चारों ओर और बड़े-बड़े पहाड़ है, वैसे यहोवा हमारा परमेश्वर उस पर भरोसा रखने वाले लोगों की चारों तरफ है। आ, सुन के अच्छा लगता है ना, सुन के अच्छा लगता है। Praise the Lord. लेकिन मैंने शुरुआत में आपको बोला कि सुरक्षा का रहस्य क्या है, भेद क्या है। अगर परमेश्वर की सुरक्षा हमें चाहिए तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, या यूँ कहूँ कि सुरक्षा की कुंजी क्या है, उस पर भरोसा रखना। आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब हम नया नियम में चलते हैं। यूहन्ना का सुसमाचार सत्रहवां अध्याय, जॉन चैप्टर 17। यूहन्ना का सत्रहवां अध्याय में यीशु मसीह ने प्रार्थना की। प्रार्थना करते की किसके लिए? यीशु मसीह ने उस समय के चेलों के लिए और भविष्य में जितने भी लोग यीशु मसीह पर विश्वास करेंगे उन सब के लिए भी प्रार्थना की। तो आप खोलिए मेरे, मेरे साथ यूहन्ना का सुसमाचार का सत्रहवां अध्याय, उसमें वो प्रार्थना है। और प्रार्थना करते हुए यीशु मसीह ने बहुत सारे बातें कही हैं, लेकिन हम दो ज़रूरी बातों पर जो हमारे आज की चर्चा के विषय से संबंध रखती है हम बात करेंगे। इसका ग्यारहवां पद में प्रभु ने कहा कि मैं अब जगत में नहीं रहूँगा, परंतु ये जगत में रहेंगे, और मैं तेरे पास आता हूँ। हे पवित्र पिता, अपने नाम से जो तूने मुझे दिया है उनकी रक्षा कर कि वे हमारे समान एक हों। यीशु मसीह जब जगत में रहा, इंसान के रूप में मनुष्यों के बीच में रहा, तब बारहवें पद में यीशु मसीह कहता है कि जब मैं उनके साथ था तो मैंने तेरे उस नाम से जो तूने मुझे दिया है उनकी रक्षा की। अब मैं चाहूँगा कि आप इस बात पर विचार करें और ध्यान दें। जब यीशु मसीह पृथ्वी में अपने चेलों के बीच में रहा तो यीशु मसीह ने उनकी रक्षा की। यही लिखा है। उन चेलों को रक्षा के लिए या सुरक्षित रहने के लिए कुछ करने की जरूरत थी, कुछ यत्न करने की जरूरत थी, कुछ प्रयास करने की जरूरत थी, कुछ खास प्रार्थना करने की जरूरत थी? नहीं, उनको एक ही काम करना था, इस बात पर भरोसा रखना था कि ये जो हमारा मसीहा है वो मेरा रक्षक है, वो मेरी रक्षा करेगा। इतना, इतना भरोसा रखना काफी था। कुछ घंटों तक प्रार्थना करने की जरूरत नहीं थी, अपने हाथों से कुछ करने की जरूरत नहीं थी। क्यों? क्योंकि लिखा है यीशु मसीह उन चेलों की रक्षा करता था। कैसे? उस नाम से जो परमेश्वर ने यीशु मसीह को दिया था। मतलब क्या है? उस अधिकार से जो परमेश्वर ने यीशु मसीह को दिया था। याद आना कि यीशु मसीह मनुष्य बन के आया था, तो जो कुछ भी यीशु मसीह करता था पिता की आज्ञा के अनुसार करता था, पिता के उस अधिकार से करता था। याद आना, यीशु मसीह जब पानी में बपतिस्मा लिया, जो हमें भी कहा जाता है हमें करना चाहिए, पवित्र आत्मा उतरा और पिता ने एक गवाही दी, ये मेरा प्रिय पुत्र है, यानी ये आपसे ऑथराइज्ड है। जब पिता कहता ना, यहूदियों के संस्कार में या संस्कृति में जब पिता कहता है कि ये मेरा, मेरी संतान नहीं, मेरा बेटा है, इसका मतलब है कि अब मैंने इसको जिम्मेदारी दी है, अब इसके पास पूरा, हमारे पास है ना पावर ऑफ अटॉर्नी, पूरा अधिकार है मेरे बिहाफ में, मेरी ओर से काम करने के लिए। उस नाम से, उस अधिकार से, यानी पिता के पास जो ताकत है, जो शक्ति है, जो स्किल है, उन सबको इस्तेमाल करने का अधिकार यीशु मसीह के पास था। यीशु मसीह अपने चेलों की रक्षा की, सुरक्षा की। अब यीशु मसीह इस पृथ्वी से जा रहा है और वापस पिता को वो काम दे रहा है कि पिता अपने नाम से, अपने उस अधिकार से इन सब की रक्षा करना। किन सब की? हमारी भी। क्योंकि यीशु मसीह ने प्रार्थना के बीच में कहा ना कि मैं केवल इनके लिए नहीं परंतु उन सबके लिए भी प्रार्थना करता हूं जो सुसमाचार पर विश्वास करेंगे, यानी हमारे लिए भी। तो हमारी रक्षा कैसे होगी? परमेश्वर पिता की ओर से होगी। क्यों होगी? क्योंकि हम उस पर भरोसा कर रहे हैं और परमेश्वर अपना पूरा अधिकार का इस्तेमाल करेगा हमारी सुरक्षा के लिए। हमें क्या करना होगा? भरोसा करना। भजन तेईस में हम एक बार चलते हैं, भजन तेईस। और ध्यान रखिए, परमेश्वर ही है जो आपको बचा सकता है, आपको सुरक्षित रख सकता है, जो आपकी रक्षा कर सकता है, और कुछ भी नहीं कर सकता। आपकी जो प्रार्थना है या जो कई बार हम वचन को प्रोक्लेम करते हैं ना, जब हम बोलते हैं, घोषणा करते हैं या कन्फेस करते हैं, वो हमारी सहायता कर सकता है इस बात में कि हम परमेश्वर पर भरोसा रखें। लेकिन हमारी सुरक्षा प्रार्थना करने से नहीं आता, हमारी रक्षा प्रार्थना करने से नहीं होती, परमेश्वर पर भरोसा करने से होती है। प्रार्थना उस पर भरोसा करने में हमारी सहायता करती है। वचन को पढ़ना उस पर भरोसा रखने में हमारी सहायता करता है। जब हम वचन की बातें बोलते हैं, वो सुन के हमारा विश्वास या भरोसा बढ़ता है परमेश्वर पर। लेकिन हमारी रक्षा या हमारी रखवाली कौन करता है? हमारी सुरक्षा किसकी ओर से है? सिर्फ परमेश्वर की ओर से है। ये ध्यान रखना। भजन तेईस में वो कहता है कि चाहे मैं घोर अंधकार से भरी तराई में से भी होकर निकलूं तो हानि से नहीं डरूंगा। यही लिखा है, even if I walk through the darkest valley, सबसे अंधकार भरी जगह से मैं निकलूं तो भी मैं हानि से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। ये है भरोसा। भरोसा वो नहीं है जो आप चर्च के माहौल में बैठ के करते हैं। इस जगह बैठ के अगर आप भरोसा कर पा रहे हैं, वो भरोसा नहीं है। मतलब जरूरी नहीं है कि आप में भरोसा हो, जरूरी नहीं है कि आप में विश्वास हो इतना। आपका, आपके अंदर भरोसा है या नहीं, ये कहाँ पता चलता है?
बाहर निकलने के बाद कहाँ पता चलता है? जब आप घोर अंधकार से भरी हुई तराई से निकलेंगे। और घोर अंधकार से भरी हुई तराई के बारे में अगर जानना हो तो दिल्ली से बाहर जाना होगा, क्योंकि शहर में आपको अंधकार नहीं दिखता। दिखता है क्या? रात को भी अंधकार नहीं दिखता, लेकिन दिन में आपको अंधकार दिखेगा दिल्ली से थोड़ा सा बाहर जाएंगे तो, विशेष करके बारिश के मौसम में। अब नॉर्थ ईस्ट की तरफ जाइए, बारिश के समय में अंधकार छा जाता है। आप साउथ की तरफ जाइए, जहाँ पे मेरा जो टाउन है, जो कि एक तराई है जिसके तारों, चारों तरफ पहाड़ है, पास्टर राहुल जानता है, अगर वहाँ पर इस समय आप जाएं तो दिन को 12 बजे अंधकार दिखेगा बारिश के समय में, और डर लगता है, वाकई में डर लगता है। विशेष करके जहाँ पर रबर के पेड़ हैं जिसकी वजह से रोशनी बिल्कुल नहीं आएगी अगर बारिश हो रही हो, अंधकार। तो ऐसा कुछ जगह में जब आप निकल रहे हैं, आपको पता नहीं कि आगे क्या है, और जंगली जानवर और सांप और बिच्छू, थोड़ा सा डर आता ना। ऐसी जगह से निकलते समय आपके अंदर अगर भरोसा है कि वो मेरे साथ है तो वो भरोसा है। प्रार्थना के बीच में बैठ के भरोसा करना आसान है, चर्च के बाहर निकल के आपके अंदर भरोसा है क्या? यही बात डेविड कह रहा है कि चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई से निकलूं तो भी नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। ये नहीं कि वो अंधकार हट जाएगा भरोसा करने से, भरोसा करने से अंधकार नहीं हटता। फिर क्या हटता है? डर हट जाता है। यीशु मसीह पर भरोसा रखने से आपकी परिस्थिति में एकदम कोई परिवर्तन नहीं आता। आप पर आक्रमण करने के लिए जो शत्रु आता है वो हटता नहीं है एकदम सामने से, लेकिन वो आक्रमण नहीं कर पाएगा। जो शेर आपको फाड़ खाने के लिए आ रहा है ना, उसका मुंह बंद हो जाएगा, वो नहीं हटेगा, वो वहीं रहेगा। लेकिन आपके अंदर डर नहीं होगा, आपके अंदर क्योंकि डर नहीं है उसका मुंह नहीं खुलेगा। तो भरोसा करने से आप सुरक्षित रहेंगे, यानी सुरक्षा की जो कुंजी है वो आपका भरोसा है जो आपके अपने परमेश्वर पर है। किस पर? मेरे परमेश्वर नहीं, नहीं, मेरे अपने परमेश्वर पर। क्या आप परमेश्वर के विषय में, यीशु मसीह के विषय में ये कह सकते हैं कि वो मेरा अपना परमेश्वर है? अगर आप कह सकते हैं तो आपके लिए आसान है उस पर भरोसा करना। अगर आप नहीं कह पा रहे हैं तो वचन आपकी सहायता करता है। चर्च में आने से आपको सहायता मिलती है, प्रार्थनाओं में जाने से आपको सहायता मिलती है, वचन का अध्ययन करने से आपको सहायता मिलती है भरोसा करने में। लेकिन सिर्फ चर्च जाने से या प्रार्थना करने से या वचन के पढ़ने से आपको सुरक्षा नहीं मिलेगी, आपको भरोसा करना होगा, यानी वचन आपकी सहायता करता है। हम भजन संहिता में ही है ना, अभी 138 में चलते हैं, अभी हम 23 में थे तो कुछ पन्नों को पलटने के बाद 138 में पहुंचेंगे। यहाँ पर यही भजन संहिता में आपको पढ़ने को मिलेगा परमेश्वर की सुरक्षा के विषय में। अभी तक हमने क्या देखा, क्या जाना कि हमारी सुरक्षा जो है परमेश्वर की ओर से है। परमेश्वर अपना पूरा अधिकार इस्तेमाल करता है अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए। देखिए, ध्यान रखना, कुछ परमेश्वर की प्रतिज्ञाएँ है जो व्यक्तियों के लिए है, यानी परमेश्वर की प्रतिज्ञा मेरे लिए है, आप में से हर एक के लिए है, और ये व्यक्तिगत तौर पर है। लेकिन परमेश्वर की कुछ प्रतिज्ञाएँ हैं जो सामाजिक हैं, यानी जब हम इकट्ठा होंगे तभी वो पूरा होगा। जैसे कि परमेश्वर ने कहा ना कि जब दो या तीन जन इकट्ठा हो तो मैं बीच में होऊँगा, तो वो प्रतिज्ञा कब पूरी होगी? जब हम इकट्ठा होंगे। तो कुछ प्रतिज्ञाएँ पूरा झुंड के लिए है और बहुत सारी प्रतिज्ञाएँ पर्सनल है, मेरे लिए है, मैं खुद उस उन प्रतिज्ञाओं को हासिल कर सकता हूँ परमेश्वर पर भरोसा करके। 138 में क्या लिखा है? मैंने आपको वर्स नहीं बताया ना, सातवें पद में क्या लिखा है? तो मैं जब अपने दुश्मनों के, अपने शत्रु के बीच में रहूँ तो परमेश्वर मेरे लिए क्या करेगा? मुझे हिंदी में लिखा ना, जिलाएगा, यानी परमेश्वर मेरी सुरक्षा करेगा, मेरी रक्षा करेगा। जब मैं संकट के बीच में रहूँ, यानी मेरे चारों तरफ संकट है, दुश्मन ने या दुश्मनों ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया है, तभी मैं क्या करूँगा? परमेश्वर मेरी रक्षा करेगा। तू यानी परमेश्वर मेरे क्रोधित शत्रुओं के विरुद्ध हाथ बढ़ाएगा। और यहाँ पर परमेश्वर एक तस्वीर और दिखा रहा है कि वो कैसे आपको संभालता है या आपकी रक्षा करता है। इतना बताना काफी नहीं था कि परमेश्वर मैं तुम्हारी रक्षा करूँगा, लेकिन परमेश्वर हमें कई बार ऐसा विजुअल्स देता है ताकि हमारी कल्पनाओं में वो बात रहे और हम भरोसा कर सके। वो अपना हाथ बढ़ाएगा। किसकी ओर? नहीं हो सकता ना मेरे शत्रु की ओर बढ़ाए और उसको उठाए, वहाँ से हटाए। ये क्या लिखा है यहाँ पे? तू मेरे क्रोधित शत्रुओं के विरुद्ध हाथ बढ़ाएगा। आप सबने कहा कि मेरी ओर नहीं, आपकी, आपको नहीं, उसको, उसको, उसको हटाने के लिए, जो संकट है उसको हटाने के लिए वो हाथ बढ़ाएगा और अपने दाहिने हाथ से मेरा उद्धार करेगा। मैं पहले भी सिखा चुका हूँ, इवन हमारे देश में भी हम दाहिना और बाहिना हाथ का फर्क रखते हैं, है ना। दाहिना हाथ हमेशा आशीष देने के लिए है, बचाने के लिए है। हम लोग कोई भी इस बाएँ हाथ से खाना खाना नहीं पसंद करेगा, राइट हैंड से ही पसंद करेगा। अपने सारा काम हम राइट हैंड से करते हैं। तो बाइबल में इसलिए दाहिना हाथ लिखा है जिसमें आशीष है, जिसमें अधिकार है परमेश्वर का। जब बाइबल में कहीं आपको पढ़ने को मिलता है कि परमेश्वर ने अपना बाएँ हाथ उठाया, जहाँ तक मुझे याद नहीं, लिखा नहीं, क्योंकि बाएँ हाथ हमेशा श्राप के लिए इस्तेमाल होता है। जब हम किसी को आशीष देते हैं, आपने देखा है किसी ने उल्टा हाथ से आशीष दिया हो? हमेशा राइट हैंड से देते हैं। तो हमारी समझ के अनुसार परमेश्वर कहता है कि वो अपना दाएँ हाथ बढ़ाएगा, शत्रु को हटाएगा और हमें बचाएगा। तो एक तस्वीर आपको मिल रही है ना कि इस तरह परमेश्वर हर बार करता है जब हम उस पर भरोसा रखते हैं, उस पर विश्वास रखते हैं। और विश्वास कैसे आता है? वचन को सुनने से आता है।
तो कोई मनुष्य हमारी रक्षा नहीं कर सकता और किसी मनुष्य पर, और ध्यान रखना, आप परमेश्वर पर तब तक भरोसा नहीं कर सकेंगे जब तक आप दूसरी चीजों पर भरोसा कर रहे हो। ये ध्यान रखना, जब तक आपका विश्वास दूसरी चीजों पर है या किसी व्यक्ति पर है या किसी योजना में है तो आप परमेश्वर पर भरोसा नहीं कर सकते। परमेश्वर पर भरोसा रखने के लिए आपका ध्यान पूरी तरह परमेश्वर पर लाना होगा। उसके वचन के आधार पर आप उस पर भरोसा कर सकते हैं और जब आप भरोसा करेंगे तो परमेश्वर अपना पूरा अधिकार इस्तेमाल करेगा आपकी रक्षा के लिए। है ना अच्छी बात? इस भजन में और क्या देखते हैं हम? इसमें लिखा है अड़तीस का आठ में, हिंदी में जो लिखा है बिल्कुल क्लियर लिखा है, यहोवा मेरे लिए सब कुछ पूरा करेगा, हे यहोवा तेरी करुणा सदा सदा के लिए। इंग्लिश में लिखा है कि अगर आप किंग जेम्स वर्जन या न्यू किंग जेम्स पढ़ते हैं उसमें लिखा है कि my God will perfect everything concerning me. और अलग अलग वर्जन में लिखा है कि परमेश्वर जो बात, मैं आपको बताता हूँ मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप इंग्लिश में कमजोर हैं तो आप इसको गलत समझेंगे। इसमें यह नहीं लिखा है कि जिन बातों को लेके आप कंसर्न रखते हैं उन सब बातों को परमेश्वर पूरा करेगा। कंसर्न रखना आप समझते हैं ना, things that you are worried about. आपके कंसर्न को लेके, आपकी चिंताओं को लेके और जगहों में लिखा है कि आपको क्या करना चाहिए। सारी चिंता उस पर छोड़ दो क्योंकि उसको तुम्हारी परवाह है, परमेश्वर को ध्यान है आपका। मैंने एक बार एक जन को प्रार्थना करते हुए सुना कि परमेश्वर तेरा वचन में लिखा है कि you will perfect everything that concerns me. ठीक है परमेश्वर, मुझे इस बात की चिंता है। नहीं, ये नहीं कह रहा है परमेश्वर। आपके जीवन से संबंध रखने वाली बातों को, यानी दूसरे शब्दों में परमेश्वर की जो योजना है आपके जीवन के लिए, वो परमेश्वर पूरा करेगा। ये लिखा है आठवां पद में, that God will perfect everything concerning you. God will fulfill his plans for you. NIV में ऐसे लिखा है, God will fulfill his purpose for you. ये लिखा है। ये नहीं कि जिन बातों से आप चिंता कर रहे हो उन सब बातों को परमेश्वर पूरा करेगा, ऐसा कोई वादा परमेश्वर यहाँ पर नहीं कर रहा है। ये मैं उनके लिए कह रहा हूँ जो इंग्लिश बाइबल भी पढ़ते हैं लेकिन पूरी तरह से नहीं समझ पाते कि उसमें क्या लिखा है। तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ ना कि हिंदी में भी पढ़ लिया करो अगर आपकी इंग्लिश स्ट्रांग नहीं है। Always read the Hindi Bible और फिर दोनों को मिला के देखा करो। तो हमने क्या देखा, परमेश्वर मेरी रक्षा करेगा, मेरे शत्रुओं को हटाएगा, अपने दाहिना हाथ का इस्तेमाल करेगा। तो मुझे इस हाथ का इस्तेमाल करना चाहिए और परमेश्वर मुझे उद्धार देगा। और फिर मेरे जीवन के प्रति परमेश्वर की जो योजना है, जो मकसद है, जो उद्देश्य है, वो पूरा करेगा। मुझे क्या करना होगा? भरोसा रखना है। भरोसा करना है कि जो कुछ परमेश्वर ने मेरे लिए रखा है वो पूरा होगा। अच्छा लगता है ना, जान सुन के अच्छा लगता है, सुन के विश्वास भी आता है। तो मेरी रक्षा कैसी होगी? जैसे सिय्योन पर्वत चारों तरफ से घिरे हुए हैं दूसरे पर्वतों से, वैसा मैं रहूँगा अगर मेरा भरोसा मेरा परमेश्वर पर है। Thank you father. और क्या जानना चाहेंगे इसके अलावा? विपत्ति के समय में, संकट के समय में, कोविड के समय में, लॉकडाउन के समय में एक भजन मेरे ख्याल से सब लोगों ने रट लिया होगा, वो 91, साम 91, उसमें जो बातें हैं थोड़ा सा मैं आपको हिलाना चाहता हूँ आज, ठीक है? तो खाली जगह भर जाती है ना हिलाने से। प्रार्थना करते हुए मैंने लोगों को ये ये कहते हुए सुना है कि परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को भेज, ठीक है? आप परमेश्वर से रिक्वेस्ट करते हैं और परमेश्वर प्यार करता है तो परमेश्वर आपके लिए क्या नहीं करेगा। लेकिन हमें कहने की जरूरत नहीं है, ये मैं कहना चाहता हूं आपसे। हमें बोलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भजन इक्यानवे में लिखा है कि वो यानी परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को आज्ञा देगा कि वो आपको गिरने से या आपके पैरों को चोट लगने से पहले आपको पकड़ ले, यानी आपकी सुरक्षा करे, वो देगा। वो अगर दे रहा तो फिर मुझे मांगने की जरूरत है। फिर भी अगर मांगने से आप भरोसा कर पा रहे हैं तो मांगिए, ये मैं कहना चाह रहा हूं। क्योंकि जब आप परमेश्वर के पास जाते हैं ना, अगर आप परमेश्वर पर भरोसा कर रहे हैं तो आप सुरक्षित हैं। आपको कहने की जरूरत नहीं परमेश्वर अपने सारे बलवंत स्वर्गदूतों को भेज मेरी रक्षा करने के लिए, कमजोर वाले को मत भेज, कहने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी मैं कहता हूं, ऐसा कहने से आपके अंदर विश्वास बढ़ रहा है तो आप कहिए परमेश्वर परमेश्वर है, वो जानता है। भजन इक्यानवे में यही लिखा है ना, वो परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को तुम्हारे विषय में आज्ञा देगा। तो अगले बार जब कोई बड़ी विपत्ति आएगी, हम नहीं कह रहे कि आना चाहिए, अगर आ जाए तो आपको पता है इस भजन के शुरुआत में यही लिखा है ना कि जो परम प्रधान के चाहे हुए स्थान पे, यानी परम प्रधान के उस सीक्रेट हाइडिंग प्लेस, छुपने के स्थान में है। जैसे उस गीत में मैंने बताया ना कि उसने छुपाया, उस छुपने के स्थान में है। उस छुपने के स्थान में कैसे पहुंचते हैं हम? उस पर भरोसा करते हुए, तो वो परमेश्वर की छाया में ठिकाना पाएगा। He will find shelter under his shadow. यानी आपको पता चलेगा कि उसकी जो परछाई है परमेश्वर की मुझ, मुझ पर है। जब तक आप उसके पंख के नीचे है, शत्रु आपकी कुछ, कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और ध्यान रखना, परमेश्वर ये नहीं कहता है कि वो शत्रु हट जाएगा एकदम सामने से। जब घोर अंधकार से भरी हुई तराई से होकर आप निकलते हैं तो कोई गारंटी, कोई वायदा नहीं है कि वो अंधकार हट जाएगा, लेकिन आपके अंदर से डर हट जाएगा। वो काफी है ना। डेविड कहता है कि मैं नहीं डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ है, मुझे मालूम है कि तू मेरे साथ है। वो है भरोसा, और मुझे तसल्ली मिलती है। तेरी प्रेजेंस, तेरी उपस्थिति मुझे पता चल जाता है। बहुत अच्छी बात है ना कि I know you are with me. तो उसका अध्ययन चर्च में होता है और सीखना कहाँ होता है? स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए, चर्च के बाहर। अध्ययन चर्च के अंदर होता है, सीखना जो है चर्च के बाहर। जिन्होंने लास्ट क्लास लिया उनको पता है दोनों में फर्क क्या है। हम प्रैक्टिस करते हैं बाहर जाके, चर्च में रह के हम सी-, हम अध्ययन करते हैं, बात समझ आई, बाहर निकल के हम प्रैक्टिस करते हैं। तो अगली बार जब आप भजन इक्यानवे में जाएंगे, ninety one, ninety first साम में जब आप जाएंगे, आपको पता है कि परमेश्वर जो है, मेरा पवित्र परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को मेरे लिए आज्ञा देता है जब देना हो। इसलिए आप ऐसा प्रार्थना करते हो तो आप क-, करते रहिए, कोई बात नहीं, कंडीशन सप्लाई। उससे अगर आपका विश्वास बढ़ जाता है तो आप करिए, परमेश्वर को बुरा नहीं लगता। लेकिन परमेश्वर ने आपके और मेरे प्रार्थना से पहले ही लिखवा दिया है कि मैं ऐसा करता हूँ। आपकी सुरक्षा कैसे करनी है वो परमेश्वर हमसे ज़्यादा जानता है। आपको सिर्फ एक काम करना है, उस पर भरोसा रखना है और कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। लास्ट में एक बात आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप परमेश्वर पर पूरी तरह भरोसा कर रहे हैं लेकिन आप सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं, आपको ऐसा लगता है कि परमेश्वर की सुरक्षा अभी नहीं है, तो उसके दो कारण हो सकते हैं। कितने कारण? दो। दोनों मैं आपको बताता हूँ। एक, परमेश्वर ने कुछ समय के लिए ऐसा होने दिया, उसके पीछे परमेश्वर का कोई बड़ा मकसद होगा। फिर भी आप सुरक्षित रहेंगे, आपको लग नहीं रहा, आपको दिख नहीं रहा। जैसे प्रेरितों के कामों का बारहवां अध्याय में पतरस ने अपने आप को कहाँ पाया? जेल में पाया। एक बार ऐसा हुआ ना, राजा का हुक्म जारी होने के बाद पतरस को सैनिकों ने पकड़ लिया और जेल में डाल दिया और रात भर जेल में रहा, बिल्कुल अंदर की कोठरी में रहा। उस समय अगर पतरस की जगह आप होते उस समय क्या सोचते? यही ना कि परमेश्वर ने कहा है कि वो अपने फरिश्तों को, अपने स्वर्गदूतों को आज्ञा देगा, लेकिन ये तो मैं अभी जेल के अंदर हूँ और कल क्या होगा मुझे नहीं पता। पतरस ने भी ऐसा सोचा होगा, मुझे नहीं पता, मैंने पतरस से इंटरव्यू लूंगा वहां जाके। अभी तो इंसान होने के नाते सोचा होगा, अगर मैं होता तो मैं सोचता कि ये क्या हुआ, कल तक तो मैं यही सोचता रहा कि वो अपने स्वर्गदूतों को आज्ञा देगा और आज मैं जेल के अंदर हूँ और मैं अकेला भी नहीं सो रहा हूँ, दो सैनिक एक मेरे साथ सो भी रहा है और मुझे मतलब जंजीरों से बांध रखा है ताकि मैं उठे ना जाऊं। ठीक है, तो ये क्या सुरक्षा हुई? लेकिन वो कुछ समय के लिए था। फिर परमेश्वर का एक स्वर्गदूत आया, उस जेल के दरवाजे सारे खुल गए हैं, फिर पतरस बाहर आया, फिर परमेश्वर का काम हुआ। तो परमेश्वर का ऐसा कोई मकसद होगा। तो यदि आपको ऐसा लग रहा है कि इस समय या भविष्य में कभी भी कि परमेश्वर की सुरक्षा जिसके लिए परमेश्वर वायदा करते हैं, जिसके लिए मैं भरोसा भी कर रहा हूँ, अभी फ़िलहाल मेरे साथ नहीं है, तो वो कुछ समय के लिए है। परमेश्वर का ओर से, परमेश्वर की ओर से कुछ बहुत बड़ी योजना है। आप भरोसा जारी रखिए, आप उस परिस्थिति से बाहर आएंगे। एक तो एक हो गया। दूसरा, आप स्वयं परमेश्वर की सुरक्षा से बाहर निकल गए, जैसे यहूदा ने किया था। हमने यूहन्ना का सत्रहवां अध्याय में पढ़ा था ना कि यीशु मसीह कहता है कि मैंने उन सबको जो तूने मुझे दिया है उन सबकी मतलब रक्षा की तेरे उस नाम से, और कोई भी नाश नहीं हुआ सिवाय ग्यारह बारह पढ़ा ना, तेरह में पढ़ लेना, उसमें लिखा है कि यहूदा को छोड़ के कोई भी नाश नहीं हुआ। क्यों? यहूदा उस सुरक्षा से बाहर निकल गया क्योंकि वो और चीजों के पीछे भाग रहा था। He was chasing after other things जो परमेश्वर ने उसके लिए रखा था। आप ये बात को मत भूलना कि यहूदा, जूडस इस्करियोत प्रेरितों में से एक था, बारह प्रेरितों में से एक था। यानी परमेश्वर की बहुत बड़ी योजना थी, बहुत बड़ा मकसद था उसके जीवन को लेके, लेकिन उसने अपनी मर्जी से उस चीज को ठुकराया। इस बात को मत भूलना। भूलने से क्या होगा, बहुत सारी चीजें आपको आप गवा देंगे। यहूदा एक साधारण इंसान नहीं था, सिर्फ एक चेला नहीं था, एक प्रेरित था जिसके जीवन में हम कहते हैं ना कॉलिंग, परमेश्वर की बुलाहट थी और परमेश्वर का, परमेश्वर की एक बहुत बड़ी योजना थी, लेकिन उसने अपनी मर्जी से उसको ठुकराया। वो और चीज़ों के पीछे भागता रहा, और चीज़ें उसको अच्छी लगती थी, इसलिए उसने, इसलिए वो खुद उस सुरक्षा से बाहर निकल गया और फिर वो सुरक्षा कभी वापस उसको नहीं मिली, क्योंकि वो खुद चला गया था। उसका भरोसा अपने प्रभु यीशु मसीह पर नहीं था। आपको मालूम है ना कि वो, वो था ना, क्या बोलते हैं, अम, कैशियर, खजांची था ना वो, तो वो उसको अच्छा लगता था। क्यों? सब मेरे पास आते हैं, सब मेरे पास आते हैं, किस लिए? कुछ मांगने के लिए, कुछ खर्चे के लिए दो, आज रोटी खरीदनी है पैसे दो, वो उसको अच्छा लगता था। और वो उस पैसे में से चोरी करके उसने एक ज़मीन भी खरीद ली थी, शायद आपको पता है। आप बाइबल पढ़ते समय ध्यान दे-, देना, दो ज़मीन के जिक्र है बाइबल में। एक उसने उस, उस चोरी के पैसे से खरीदी थी और एक वो जो पैसे उसको यीशु मसीह को पकड़वाने के बदले मिले थे, उस पैसे को उसने वापस दिया, उसने कुछ खरीदा नहीं। उस पैसे से चर्च के लीडर्स ने उस जमाने के एक जमीन खरीदी। तो उसने बहुत कुछ अपना, मतलब परमेश्वर की योजना कुछ थी, उसकी अपनी योजना कुछ थी, वो अपना प्लान के मुताबिक सब कुछ बनाता गया, इसलिए वो सुरक्षा से बाहर चला गया। और कहने के लिए उसने एक प्रॉपर्टी खरीदी थी अपने लिए, बहुत बड़ा बिजनेस प्लान्स थी उसके पास, लेकिन उससे पहले वो ख़त्म भी हो गया, इसलिए वो पूरी नहीं हुई। तो इसलिए ध्यान रखना, अगर आपको थोड़े, थोड़े समय के लिए ऐसा लगता है कि परमेश्वर की सुरक्षा मेरे जीवन में नहीं है, तो थोड़ा सा जांच कीजिए, पता चलेगा कि सुरक्षा है। आप जब तक भरोसा कर रहे हैं सुरक्षा है। अगर परमेश्वर ने कुछ होने दिया है, जैसे कभी-कभी ऐसा लगता ना है कि परमेश्वर की सुरक्षा, जैसे एक्सीडेंट हुआ तो परमेश्वर स्वर्गदूत ने तो पकड़ा नहीं मुझे, जैसे अभी हुआ ना तो आपको लग, आपने सोचा नहीं होगा, आज के बाद सोचेंगे अरे वो स्वर्गदूत कहाँ गया, वो उसने तो पकड़ना था मुझे। या जिनको, जिनको कोविड हुआ है, आपको लगा होगा ना कि वो लिखा है कि वो दस हज़ार तुम्हारे दाहिने ओर गिरेंगे और बीस हज़ार इधर गिरेंगे और कोई भी विपत्ति तुम्हारे डेरे तक नहीं आएगा, तो मेरे शरीर के अंदर ही घुस गया। तो लिखा है कि तुम्हारे घर, घर तक नहीं आएगा, ये तो अंदर ही, ये कैसा हुआ? लेकिन वो थोड़े समय के लिए था। या तो परमेश्वर ने अनुमति दी है या आपने कुछ लापरवाही की है, लेकिन हमेशा के लिए आप सुरक्षा के बाहर नहीं है। वो दो सूरत में आपकी सुरक्षा हट सकती है। एक, थोड़े समय के लिए परमेश्वर ने अनुमति दी या आपने कुछ छोटी सी हरकत की, या फिर आपने कोई बड़ी हरकत करके अपने आप को बाहर निकाल दिया और आप बाहर ही रहेंगे। उस जगह से लौट के आना बहुत मुश्किल था, जबकि परमेश्वर ने उसको अवसर दिया था, मन फिराने का अवसर दिया था कि हमारा विषय वो नहीं है। तो परमेश्वर हमेशा हमारी सुरक्षा करता रहता है। स्वर्गदूत को कहते हैं ना स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन है हमारे लिए। ये बदन इक्यानवे पढ़ते समय ध्यान से पढ़ना, आज की भाषा में मैं बता रहा हूँ कि स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन है कि हमारी रक्षा करें। ये नहीं कि जब आप विपत्ति में से निकलेंगे तो परमेश्वर एक को बुलाएगा इसकी रक्षा करने। स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन सबको है, लेकिन आपको क्या करना है? आपको भरोसा करना है कि मेरे लिए जो असाइंड, मेरे लिए नियुक्त स्वर्गदूत मेरे संग संग चल रहा है, आपको दिखाई नहीं देगा, आप अर्जी डाल सकते हैं, परमेश्वर मुझे कभी दिखाई दे कि मेरे साथ है। जब मैं केन्या में था, मुझे नहीं दिखा, पास्टर लॉयड को दिखा कि मेरे साथ एक नाइन फुट का एक स्वर्गदूत है। मुझे सुन के अच्छा लगा, लेकिन मैंने देखा नहीं, तो इसलिए मैं नहीं कह सकता कि था, लेकिन विश्वास करता है कि पास्टर लॉयड ने बोला कि मैं, उन्होंने देखा है। ओके, प्रेज द लॉर्ड। मुझे अगर नहीं भी पता चला तभी मुझे मालूम है कि मेरे साथ है। हाँ, लेकिन मैं भी कई बार ऐसा सोचता हूँ जब कुछ हो जाता है, वो स्वर्गदूत कर क्या रहा था। ठीक है, इन सारे क्वेश्चंस का जवाब एक दिन मिल जाएगा। ऊपर जाके बहुत समय है हमारे पास पूछने के लिए। फिलहाल हम क्या करेंगे? भरोसा करेंगे। परमेश्वर हमेशा आपकी सुरक्षा करता है। कई बार आपको पता लगता है, कई बार आपको नहीं पता लगता, लेकिन उसका इफेक्ट कि परमेश्वर मेरा भरोसा कर रहा है, आपको पता चलेगा अनुभव से जब आप उस पर भरोसा कर रहे हो। तो जैसे यरूशलेम या सिय्योन पर्वत के चारों तरफ पर्वत है बड़े-बड़े, वैसे परमेश्वर हमारे, हमारा प्रभु यीशु मसीह हमारे चारों तरफ है, हमेशा है। और उसके स्वर्गदूत को उसने नियुक्ति दी है कि हमारी रक्षा करे। हमें सिर्फ एक काम करना होगा, उस पर भरोसा करे कि वो हमारी रक्षा करेगा। तो सुरक्षा की कुंजी ये है, उस पर भरोसा करना। उसके लिए आपके पास वचन है जिसकी सहायता से आप कर सकते हैं।